नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel निस्वार्थ ज्ञान पर। chandragrahan के दिन इन चार राशि वालों को करोड़पति बनने से विधाता भी नहीं रोक सकता। दोस्तों, साल 2024 का पहला और सबसे बड़ा chandragrahan 25 मार्च 2024 दिन सोमवार को लगने वाला chandragrahan होली के दिन लगेगा। चार राशि वालों की लगेगी लॉटरी, चार राशि वालों की पलटेगी किस्मत और चार राशि वालों को होगा भयंकर नुकसान। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको 25 मार्च दिन सोमवार को होली के दिन लगने वाले chandragrahan साल 2024 के पहले और सबसे बड़े और साल के पहले chandragrahan के बारे में संपूर्ण और सटीक जानकारी देने वाले हैं कि यह chandragrahan सभी 12 राशियों पर अपना किस प्रकार से प्रभाव डालने वाला है। वैसे आपको बता दें कि इस chandragrahan के प्रभाव से सभी 12 राशियां प्रभावित होने वाली हैं। सभी 12 राशियों पर यह chandragrahan अपना अलग-अलग प्रभाव डालेगा, परंतु कौन-कौन सी खुशनसीब और भाग्यशाली राशियां हैं जिन पर यह chandragrahan अपना शुभ प्रभाव डालेगा और साथ ही साथ किन राशियों पर यह chandragrahan अपना शुभ प्रभाव डालेगा, इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण सटीक जानकारी देंगे सभी 12 राशियों के बारे में। साथ ही 25 मार्च 2024 दिन सोमवार को होली के दिन लगने वाला साल 2024 का पहला और सबसे बड़ा chandragrahan भारत में दिखाई देगा या नहीं, भारत में दिखाई देगा तो कहां-कहां दिखाई देगा, कब दिखाई देगा, सूतक काल का सही समय, सूतक काल किस समय से किस किस समय तक रहेगा और साथ ही साथ chandragrahan किस समय से किस समय तक लगेगा, chandragrahan कितने समय तक लगेगा, गर्भवती महिलाओं से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण और विशेष जानकारी देंगे और chandragrahan के दौरान क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्या खाना चाहिए, क्या नहीं, कौन-कौन से उपाय करने चाहिए, कौन-कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको 25 मार्च को लगने वाले साल 2024 के पहले chandragrahan के बारे में संपूर्ण और बिल्कुल सटीक जानकारी देने वाले हैं। जी हां दोस्तों, यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही फायदेमंद वीडियो होगी। पूरा वीडियो देखें, बिल्कुल भी इस वीडियो को आप स्किप ना करें। यह वीडियो आपके लिए अत्यंत लाभकारी और बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो साबित हो सकती है। वीडियो शुरू करें उससे पहले भगवान शिव जी का नाम लेकर वीडियो को लाइक कर दीजिए और सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ओम नमः शिवाय अवश्य लिख दें, जिससे भगवान भोलेनाथ जी आपकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण करें और chandragrahan का कोई भी अशुभ प्रभाव आपके और आपके परिवार के ऊपर ना पड़े। और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर जरूर करना, जिससे कि और लोग भी इस वीडियो के माध्यम से सही जानकारी प्राप्त कर सके।
दोस्तों, आपको बता दें कि चंद्र ग्रहण को महत्वपूर्ण घटना माना गया है, जिसका सभी बारह राशियों पर पर प्रभाव पड़ता है। साल का पहला चंद्र ग्रहण जो कि 25 मार्च दिन सोमवार को होली के दिन लगने जा रहा है। आपको बताना चाहेंगे कि यह चंद्र ग्रहण मेष राशि में लगने जा रहा है, क्योंकि इस दिन चंद्रमा मेष राशि में विराजमान रहेगा। इस चंद्र ग्रहण के प्रभाव से सभी बारह राशियां प्रभावित होने वाली हैं। जी हां दोस्तों, इस चंद्र ग्रहण के प्रभाव से कुछ राशियों को तो जबरदस्त लाभ मिलने वाला है। दोस्तों, आपको बता दें, साल का पहला चंद्र ग्रहण 25 मार्च 2024 दिन सोमवार को होली के दिन लगेगा। इस बार होली पर 100 साल के बाद दुर्लभ संयोग बन रहा है। दरअसल होली का दहन 24 मार्च को है और 25 को रंगोत्सव मनाया जाएगा और इसी दिन यानी 25 मार्च को दिन में ही चंद्र ग्रहण का साया होली पर पड़ेगा। ज्योतिष के मुताबिक 25 मार्च को सुबह दस बजकर बीस मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर पच्चीस तक चंद्र ग्रहण रहेगा। ज्योतिषीय गणना के मुताबिक वर्ष 1924 में भी होली के दिन ही चंद्र ग्रहण लगा था, निन्यानवे साल पहले हुई। यह खगोलीय घटना रात के वक्त हुई थी। उस समय पूर्ण चंद्र ग्रहण लगा था, लेकिन अब की बार लग रहा चंद्र ग्रहण उपछाया चंद्र ग्रहण होगा। ज्योतिष के जानकारों का मानना है कि चंद्र ग्रहण जैसी घटनाएं किसी न किसी रूप में हमारे जीवन को प्रभावित करती हैं। ये चंद्र ग्रहण भी कुछ बदलाव साथ ला रहा है। चंद्र ग्रहण के दौरान का चंद्रमा सिंह राशि में होगा, जबकि राहु और सूर्य मीन राशि में गोचर करेंगे। ऐसे में यह ग्रहण मिथुन समेत चार राशियों के लिए लाभकारी परिणाम देने वाला होगा। होली के बाद इन राशियों के जीवन का स्वर्णिम काल आरंभ होगा और करियर कारोबार में उन्नति होगी। है ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक जिन चार राशियों को इस चंद्र ग्रहण से विशेष लाभ मिलेगा, उनमें मिथुन के अलावा मेष राशि, तुला राशि, मकर राशि और कुंभ राशि शामिल है। चंद्र ग्रहण में सूर्य की परिक्रमा करते वक्त पृथ्वी चंद्रमा और सूर्य के बीच आ जाती है। इस दौरान चांद पृथ्वी की छाया से ढक जाता है। इसी खगोलीय घटना को चंद्र ग्रहण कहते हैं। ज्योतिष और विज्ञान दोनों ही विधाओं में इस प्राकृतिक घटना का विशेष महत्व बताया गया है। यह सितारों का ऐसा संयोग है जो यकीनन इंसानी दुनिया पर प्रभाव छोड़ता है। ज्योतिष शास्त्र में चंद्र ग्रहण का विशेष महत्व बताया गया। ग्रहण काल के दौरान गर्भवती महिलाओं को क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए, आइए जानते हैं। गर्भवती महिलाएं चंद्र ग्रहण के दौरान क्या करें। गर्भवती महिलाओं को ग्रहण काल के दौरान घर के अंदर रहना चाहिए।
गर्भवती महिलाओं को चंद्र ग्रहण के दौरान जागते रहना चाहिए और पूजा पाठ या मंत्रों का जाप करते रहना चाहिए। ग्रहण समा होने के बाद चंद्र ग्रहण के दुष्प्रभावों से बचने के लिए उन्हें स्नान अवश्य करना चाहिए। घर के अंदर की किरणों से बचने के लिए खिड़कियों को मोटे पर्दे से ढकना सुनिश्चित करें और साथ ही साथ गर्भवती महिलाएं ग्रहण काल के दौरान क्या करें। गर्भवती महिलाओं को चंद्र ग्रहण के दौरान भोजन नहीं करना चाहिए क्योंकि यह वर्जित माना जाता है। हालांकि भोजन करने से पहले वह एक काम कर सकती हैं कि जो भी आप भोजन करें उसमें एक तुलसी का पत्ता डाला या नहीं तुलसी का, आपको पत्ता चंद्र ग्रहण से पहले ही तोड़कर रख लेना है। जो भी खाना बनाएं उसमें आपको तुलसी का पत्ता डाल देना है, फिर आप भोजन ग्रहण करें। ऐसा करने से चंद्र ग्रहण का कोई भी अशुभ प्रभाव आपके ऊपर और आपके शिशु के ऊपर नहीं पड़ेगा। हालांकि गर्भवती महिलाओं को अपने बच्चे के स्वास्थ्य को लेकर ग्रहण काल के दौरान भोजन जरूर करना चाहिए। आपको अपने खाने वाले भोजन में तुलसी का पत्ता डाल लेना है और ग्रहण काल के दौरान आप भगवान भोलेनाथ जी के मंत्रों का जाप करें। निरंतर महामृत्युंजय मंत्र का जाप करते रहे, भगवान श्री हरि विष्णु जी के मंत्रों का जाप करते रहे। इससे आपके और आपके शिशु के ऊपर चंद्र ग्रहण का कोई भी अशुभ प्रभाव नहीं पड़ेगा। साथ ही साथ आपको तेज धार वाली वस्तुएं जैसी कैंची, चाकू, पिन आदि के उपयोग से बचना चाहिए। इससे जन्म दोष हो सकता है और आपके शिशु पर इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। ध्यान रखें कि ग्रहण काल के दौरान कोई भी धारदार वस्तुएं, कोई भी नुकीली चीज अपना छुए, इससे बचे दोस्तों। अब बात कर लेते हैं सभी बारह राशियों के बारे में विस्तार पूर्वक। इन सभी बारह राशियों में से जो पहली राशि है वह राशि है कुंभ राशि। दोस्तों, ये चंद्र ग्रहण आपके लिए थोड़ी परेशानियों वाले संकेत दे रहा है। अपनी परेशानियों की वजह से गुस्सा दिखाने की जगह आप शांत रहे। स्वास्थ्य के हिसाब से थोड़ा मुश्किल वाला समय रहेगा, इसलिए सेहत का ध्यान रखना आपके लिए जरूरी है। धन लाभ के लिए यह समय आपके लिए अत्यंत शुभ संकेत दे रहा है। धन लाभ आपको हो सकता है। परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा। चंद्र ग्रहण के दौरान मंत्र का जप करना आपके लिए शुभ रहेगा। आप इस समय में ओम हनुमते नमः मंत्र का जाप करें। दोस्तों, इस लिस्ट की जो अगली राशि है वह है तुला राशि। दोस्तों, तुला राशि वालों को बता दें, स्वास्थ्य में परेशानियों का आपको सामना करना पड़ सकता है, लेकिन साथ ही कुछ रुके हुए कार्य पूर्ण होंगे और मनोकामना आपकी पूर्ण होने के भी संकेत मिल रहे हैं। लायक जीवन में थोड़ी अशांति हो सकती है, लेकिन वित्तीय लाभ के लिए समय आपके लिए अत्यंत अच्छा रहेगा।
संयम बनाए रखें और किसी को भी कठोर शब्द ना बोले। पार्टनर की सेहत का विशेष ध्यान रखें। जहां तक संभव हो सके अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें और बेफजूल के खर्चों से बचें। याद उसको इस लिस्ट में जो अगली राशि है वे राशि है कन्या राशि। दोस्तों, कन्या राशि वालों को बता दें कि यह ग्रहण आपके लिए शुभ संकेत लेकर आ रहा है, इसलिए इस राशि के लोगों की खर्च में थोड़ी कटौती रहेगी। शत्रु पर विजय आप प्राप्त करेंगे और परिश्रम अधिक करना पड़ेगा, किंतु सफलता आपको अवश्य प्राप्त होगी। अगर आप लोग कोई नौकरी करते हैं और नौकरी में पदोन्नति नहीं हो रही है तो अब आपके नौकरी में पदोन्नति होने के संयोग बन रहे हैं और आप चंद्रग्रहण के दिन आपके नौकरी में पदोन्नति हो सकती है। जहां तक हो सके तर्क वितर्क से बचे धन लाभ होने की आपके लिए योग बन रहे हैं। कार्यों में सफलता हासिल करेंगे। वाद विवाद से दूर आपको रहना होगा, यह आपके लिए फायदेमंद रहेगा। इस लिस्ट में जो अगली राशि हैं वे राशि हैं कर्क राशि। इस समय में आप अधिक आध्यात्मिक हो जाएंगे, ईश्वर भक्ति की ओर और अधिक ध्यान केंद्रित कर करेंगे और मानसिक तनाव से बचेंगे। नौकरी या व्यापार में अच्छे परिणाम आपको मिलने के संकेत हैं। चिकित्सा मुद्दे के लिए सचेत रहने की आपको आवश्यकता है। धन लाभ होगा। अगर आप ओम शब्द का उच्चारण करते हैं तो आपका मन शांत रहेगा, या फिर अगर आप गरीब बच्चों को खाना खिलाने में सक्षम हैं तो उनको खाना भी खिला सकते हैं, इससे आपको धन लाभ होगा। अगर यह संभव नहीं है तो आप बेजुबान जानवर या फिर गाय माता को रोटी खिला सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे ये रोटी झूठी नहीं होनी चाहिए। कोई गाय माता को झूठी रोटी या फिर बासी रोटी खिलाने से श्राप लगता है या फिर कहे कि पाप लगता है। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि हैं वे राशि हैं सिंह राशि। तो सिंह राशि वालों रिश्तों के लिए समय बहुत ही अच्छा है। व्यापार में सफलता मिलने के संकेत है और मामूली आर्थिक नुकसान के साथ वित्तीय और खर्च होने के संकेत हैं। नौकरी के लिए प्रयासरत है तो उसमें आपको अवश्य ही सफल मिलेगी। परिवार में सहयोग मिलेगा और आर्थिक रूप से सफलता मिलेगी। ग्रहण अच्छे प्रभाव आपके लिए सिंह राशि वालों लेकर आया है। व्यापार में लाभ होगा, परिवार के सदस्यों का आप ध्यान रखें, कार्यों में सफलता हासिल करेंगे। भगवान का अधिक से अधिक ध्यान करने से आपको लाभ मिलेगा। इस लिस्ट में जो अगली राशि है वह राशि है कन्या राशि। कन्या राशि वालों को बता दें कि नौकरी में वृद्धि और स्थिरता आप प्राप्त कर सकते हैं, साथ ही साथ आपका भाग्य और आर्थिक लाभ मजबूत होगा। जल्दबाजी में किए गए आप फैसलों से बचें और अपने आसपास के लोगों के साथ धैर्य रखें।
इस राशि के लोगों को परिश्रम अधिक करना पड़े, किंतु आमदनी कम रहेगी। व्यर्थ के खर्चे करने से बचे। आर्थिक पक्ष मजबूत होगा। नौकरी और व्यापार में तरक्की के योग भी बन रहे हैं, में आपको सफलता मिलेगी। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है वह है मिथुन राशि। तो मिथुन राशि वालों, आपको बता दें कि इस चंद्र ग्रहण के प्रभाव से आपको धन प्राप्त के संकेत मिल रहे हैं, इसलिए बेफिजूल के खर्चों से आप बचे। स्वास्थ्य के क्षेत्र में हल्के फुल्के उतार चढ़ाव आपके लिए संभव है, किंतु कोई बड़ी बीमारी होने का कोई भी संकेत नहीं है। साथ साथ घर परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा। स्वास्थ्य का आप विशेष रूप से ध्यान रखें और पार्टनर की सेहत के प्रति भी आप थोड़ा सचेत रहे। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है वह है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों को बता दें, अपने स्वा-, स्वास्थ्य और मानसिक तनाव का आप ध्यान रखें। जीवन साथी के साथ वाद विवाद और मतभेद होने के संकेत हैं। आर्थिक नुकसान होने के भी संकेत मिल रहे हैं, इसलिए फिजूल के खर्चों को आप नियंत्रित करें। इस वर्ग की भक्ति में लीन होने की कोशिश करें, सफलता आपको अवश्य मिलेगी। इस दौरान आपके कार्य में बाधाएं उत्पन्न होंगी। कैरियर में मुश्किलों का आपको सामना करना पड़ेगा। वाद विवाद में आप फंस सकते हैं। सावधान रहे। माता पिता की भी सेहत बिगड़ सकती है, इसलिए माता पिता की सेहत के प्रति थोड़ा सचेत रहे। यह राशि है दोस्तों। इस लिस्ट में जो अगली राशि है वह राशि है धनु राशि। धनु राशि वालों को बता दें, वाद विवाद से इस समय आपको बचना होगा और वाणी पर आपको नियंत्रण रखना होगा। खर्चों पर नियंत्रण रखने की आवश्यकता है। आर्थिक नुकसान होने के संकेत मिल रहे हैं। शत्रुओं पर विजय प्राप्त होगी और स्वस्थ लाभ होगा। जब दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशि है वह राशि है मकर राशि। मकर राशि वालों को बता दें, अनपेक्षित प्रेम का संचार होगा। आर्थिक लाभ के लिए भी आपके लिए समय अच्छा है। पार्टनर के साथ संबंध अच्छे रहेंगे। धैर्य रखें और ध्यान रखें। संतान के सुख की प्राप्ति होगी। विद्या अध्ययन कर रहे लोगों को विद्या के क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी। आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा। नौकरी और व्यापार में सफलता हासिल करेंगे। स्वास्थ्य संबंधित परेशानियां दूर होंगी। इस दौरान आर्थिक पक्ष आपके लिए मजबूत बनेगा। कार्यक्षेत्र में आपकी प्रशंसा होगी। व्यापार में तरक्की मिलेंगी। नई नई योजनाएं आप बनाएंगे जिसमें आपको सफलता अवश्य ही प्राप्त होगी। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है वह है मेष राशि। दोस्तों, मेष राशि वाले लोगों के लिए बता दें, यह चंद्र ग्रहण आपके लिए थोड़ा कष्टप्रद साबित हो सकता है। बिजनेस में हानि हो सकती है। कोई भी काम समझदारी से करें। वाहन को सावधानी से चलाएं। सिर दर्द से परेशानी हो सकती है।
कष्ट मिलने के संकेत मिल रहे हैं, साथ ही थोड़े शुभ संकेत भी आपके लिए मिल सकते हैं। जैसे भूमि वाहन में लाभ मिलेगा, व्यापार में उतार चढ़ाव बना रहेगा। यह समय आपके लिए बहुत ही अच्छा नहीं है, इसलिए स्थल पर थोड़ा आप सामंजस्य बनाकर रखें, अपने और अपने परिवार के अन्य सदस्यों के स्वास्थ्य का आप ध्यान रखें। ग्रहण के दुष्प्रभाव से बचने के लिए आप भगवान बजरंग बली जी का ध्यान करें, भगवान बजरंग बली जी के मंत्रों का जाप करें। इस लिस्ट जो अगली राशि हम आपको बताने वाले हैं वह राशि है मकर राशि। तो मकर राशि वालों को बता दें कि भगवान हनुमान जी के आशीर्वाद से इस समय उन पर अपार कृपा बरसने वाली है। आपको बता दें इस समय मकर राशि वालों धन लाभ होगा, साथ ही साथ अचानक धन प्राप्ति के योग्य भी बन रहे हैं। कोई बड़ी संपत्ति आपके हाथ लग सकती है और आपके व्यापार में खूब वृद्धि होगी।